वीरन्स। ये देखिए तमिल वनन आपको वहां पर नजर आएंगे, गौतम मुर्गन वहां पर होंगे, प्रवीण कुमार I N R वहां जी। और जब तक हमारे साथ नवनीत जुड़े Nilgiri Knights की, आइए थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि कैसे यहाँ पर। चलिए बैक हम आप सभी के साथ हो चुके हैं। एक छोटा सा काउंटडाउन तो, और क्या शानदार काउंटडाउन में म्यूजिक था, बट आज के इसके लिए म्यूजिकल डे हो पाएगा, इस म्यूजिकल मैच हो पाएगा। के हरीश, रॉकेट हरीश, जेट पशुपति के बहुत अच्छे दोस्त हैं और इन्हें रॉकेट हरीश जूनियर के नाम से जाने।
है और इनका जो साम्राज्य था मलेशिया, इंडोनेशिया तक भी फैला था और चोला लगातार, और यहाँ पे बहुत ही फोर्स के साथ अंकित दाहिया ने कोशिश की है, उनको रोक लिया जाएगा।
Raider out. One point Nilgiri Knights.
जी हाँ, वंडरफुल एफर्ट। क्या देखते हैं, पहले वेल्लेवन वहां पर लेफ्ट कॉर्नर से आए थे, कैसे वहां पर शिकार बनाया गया था। अंकित दैया रेड के लिए जरूर गए थे। देखिए वेल्लेवन नहीं, अभी कुमार जिनके बारे में हमने बात की थी, कितने strong.
Green card. Please turn.
अभी अपना खाता नहीं खोले हैं। मरीमुत्तु सेल्वम आए हैं यहाँ पर, बारह मिनट चालीस सेकंड का खेल बचा है, पांच डिफेंडर्स आपके सामने दिख रहे हैं और जो लाइन है बोनस लाइन वो नहीं ओपन रहता है क्योंकि मिनिमम छह खिलाड़ी होने चाहिए।
Still the wimped performance, low in confidence performance यहां पर जारी है चोला वीरन्स के लिए।
Two points Nilgiri Knights. Number eleven and four out.
के हरीश बहुत ज्यादा डीप वहां पर चले गए थे रेड में, एम गौतम और इनियन दोनों को शिकार बनाते हुए इस बार, यानी कि दो बड़े डिफेंडर, एक तरफ राइट कॉर्नर को यहां पर पहले टच किया, गौतम थे वहां पर शायद, Iniyan वहां पर।
Red.
तब कभी कभार वो प्लेयर्स में ब्लेमिंग गेम आ जाता है कि हर बार एक दूसरे पर आप गलती थोप देते हैं।
जी हाँ, मैं आपकी बातों से
विघ्नेश बाबू मुझे लगता है थोड़ा सा कमजोर पक्ष हो सकते हैं लेफ्ट कॉर्नर पे, पर दोनों कवर्स बहुत अच्छे हैं, प्रवीण कुमार और गौतम मुर्गन। अरुण कुमार को भी,
तो सारा काम बन जाता है।
क्योंकि वो पावर, वो स्ट्रेंथ नजर आती है और वो स्ट्रेंथ क्या अरुण कुमार ने एजिलिटी के साथ दर्शाई है। स्विफ्ट टच किया यहां पर, बहुत ही उनके लिए बिल्कुल टाइट होती तो शायद वो टच ना हो पाता। नवनीत,
जी हाँ, कमाल की बात है। और और सिर्फ kabaddi में नहीं, अगर आप फैशन के क्षेत्र में भी जाना चाहते हैं यहाँ।
हम उस बात पर वापस आते हैं, क्या कह रहे थे आप?
जी हाँ, आपने कहा कि जो कपड़े हैं अगर वो टाइट रहेंगे तो लूज नहीं होने चाहिए, तो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये जो छोटी-छोटी बातें होती है बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है।
यहां पर ये देखना बहुत जरूरी है। तेजी से लेफ्ट से राइट फ्लैंक में जा रहे हैं, यहां पर किक आई है rocket Harish with
जी हाँ,
Two points Nilgiri Knights.
a rocket energy and rocket speed.
Number four
दो पॉइंट्स अपने खाते में जोड़ दिए और आज इस रॉकेट का फ्यूल है जो शायद समाप्त होने का बात करेगा ही नहीं।
and fourteen out.
जी हाँ, और पहले ऐसे दिखा रहे थे कि हैंड टच करेंगे और उसके बाद
बहुत अच्छी आपने ऑब्जर्व किया नवनीत कि पहले वो हैंड टच दिखाने जा रहे थे कि हरीश, बट उसके बाद उन्होंने किक लगाई और अरुण कुमार इस बार डू और डायरेक्ट में।
चार का डिफेंस है। Nilgiri Knights इस मैच में नौ और छह का लीड बना करके खेल रही है। तीन मिनट चालीस सेकंड का खेल बचा है और देखिए किस तरीके से यहाँ पर शानदार जंप लगाई है हरीश ने और
ओ
Two points Nilgiri Knights, number
दो खिलाड़ियों का खात्मा कर दिया है।
Humongous humongous jump थी यहां पर नवनीत।
six and fifteen out.
आइए उस पर एक बार पुनः नजर डालते हैं। क्या अद्भुत अद्वितीय अनइमेजिनेबल जंप थी और कितने फुट ऊपर ये जंप लगाई थी, रिप्ले में देखिएगा। हरीश जो कि एक लेफ्ट रेडर हैं, यहां से राइट कॉर्नर से उनके ऊपर शिकार आया, परफेक्ट लैंडिंग, क्या बात है, स्पीड गन के साथ,
अंकित दहिया है यहाँ पर, सात खिलाड़ी है, बोनस खुला हुआ है। ग्यारह और छह से Nilgiri Knights यहाँ पर लीड कर रही है। दो मिनट सैंतालीस सेकंड का खेल बचा है और अंकित बिल्कुल यहाँ पर सक्सेस। जी हाँ बिल्कुल, एक पर रेड पर फोकस करिए, मोमेंट में रहिए और हर सेकंड का अच्छे से इस्तेमाल करिए। ज्यादा आगे का मत सोचिए, ज्यादा पीछे का नहीं सोचिए। और और के हरीश की बात करें, के हरीश की तो बिल्कुल वो
Two points Nilgiri Knights, number eleven and five out.
क्या बात है। गौतम को पूरी तरह से आज ऑफ कलर कर दिया है। एक बार फिर से के हरीश यहां देखिए बैक होल्ड फ्रंटल ब्लॉक करना चाहते थे, बट जो मिड लाइन की तरफ जाने का और उस एंगल का परफेक्ट यूज किया। अंकित दहिया पिछली बार ऑल आउट के लिए सेव किया था अपनी टीम को, क्या इस बार सेव कर पाएंगे? जी नहीं। अभी कुमार की एक बहुत अच्छी dive I, single leg hold किया और अब Nilgiri Knights पूरे पहाड़ की तरह अंकित दहिया पर चढ़ चुके हैं।
Bonus point Chola Veerans, raider out, one plus two three points Nilgiri Knights.
ओ अंकित Dahiya नाखुश है इस attempt से, Nilgiri Knights के थोड़े से नाखुश हैं। ऑल आउट हो जाएगी यहां पर चोला वीरन्स।
Wait wait please turn. Eleven eleven
Replay में देखेंगे Navneet, क्या थोड़े से हार्श हो गए थे नीलगिरी डिफेंस या फिर कैसे वहां पर क्रम हुआ, क्या कैसे ग्रीन कार्ड आएगा?
all in
जी नहीं, पहले सागर पंचाल ढूंढ रहे थे कि कैसे दिया जा सकता है।
please.
All out के बाद ऑल इन के संकेत हैं चोला वीरन्स के लिए। नवनीत, हम इसे रिप्ले में और देखेंगे ना कि क्या कैसे अंकित दहिया को यहाँ पर पकड़ा गया, कैसे यहाँ जब उनकी मुंह थोड़ा सा नीचे किया गया और यहाँ देखिए, यहाँ मेनली वो डिफेंस और उन्होंने स्ट्रगल समाप्त कर दिया था, उसके बाद फिर से उन्हें पकड़कर दूसरी तरफ दबोचा गया, ये थोड़ा सा हार्शनेस था।
Akshay मला जर्सी नंबर नाही, जर्सी
नवनीत, आपकी प्रतिक्रिया इस पे?
जी हाँ बिल्कुल, आप जो खेल
जो है वो बियॉन्ड the lines यानी कि बियॉन्ड the limitations होती है। हर kabaddi की लाइन में आपको पूरी तरह से पार करना होता है, बट स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की जो एक रेखा है और बड़ी महीन सी रेखा है नवनीत, आपने बिल्कुल सही कहा, उस रेखा की मर्यादा में रहना बहुत जरूरी है और जब भी आपको वो महान से महानतम खिलाड़ी बनाता है। चाहे आप राहुल चौधरी की बात करें या फिर अनूप, डिफेंस दोनों टीमों का बहुत अच्छा है, चोला वीरन्स का ज्यादा बढ़िया है, सिर्फ दो टैकल पॉइंट्स में थोड़ा सा देखकर रेम्स और उससे पहले बीस्ट इनकॉग्निटो बहुत अच्छे हैं, गोल्डबर्ग बहुत अच्छे रहे हैं, stone gold. But all time अगर मैं फेवरेट्स की बात करूं तो शायद अंडरटेकर से ज्यादा बढ़िया या फिर जॉन सीना से बहुत ही डेडली यहां पर किक लगाते हैं और अच्छी किक्स है इनके पास, बहुत ही अच्छा प्रदर्शन ही करते हैं, एक पैकेज है अपने आप में एक खिलाड़ी। बट यहां पर उनकी हमेशा भी लीड बढ़ सकती है, बट लीड कब यहां पर कम होगी चोला वीरान से, यहां पर कब आगे बढ़ेंगे जब के हरीश क्या एंटीसिपेट करते हैं ये खिलाड़ी। के हरीश, wow, beautiful डुबकी, presence of mind on its best, presence of kabaddi on its best.
Raider safe, one point, Nilgiri Knights, number eight out.
क्या टर्न किया, क्या सॉफ्ट वहां पर डुबकी लगाई, हाफ डुबकी नहीं काम कर रहे। सोचिए पूरी डुबकी कहां पर समाप्त करेंगे। देखिए गले मिलने आ रहे थे अंकित दैया, उन्होंने कहा कि हरीश ने ये लीजिए रॉकेट, बट अपनी स्पीड को कंट्रोल नहीं कर पाए, बैलेंस नहीं कर पाए और उसके पश्चात वो लॉबी में चले गए थे। वेल इलेवन खुश थे और मैं तारीफ भी करूंगा यहां पर कि कैसे
तरीके से वक्त गुजर रहा है, चोला वीरन्स को कुछ करना पड़ेगा वरना Nilgiri Knights इस मैच को आसानी से जीत जाएगी। दस पॉइंट और यहाँ पर
गया था। एस मरीमुत्तु सेल्वम आए, चार का हाउस है, अटैक नहीं कर रहा है आज चोला वीरांस का डिफेंस। जो प्रवीण I N R कार्य करते हैं वो भी आज करते हुए नहीं आपको नजर आए हैं।
Two point, Nilgiri Knights, number four and fourteen out.
दो और पॉइंट्स मरीमुत्तु Selvam के पास। Right flank पर किक का प्रयास किया, लेफ्ट कॉर्नर से प्रवीण आए, पर दोनों ही खिलाड़ी बाहर जाएंगे। इंडियन आज ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल ऑफ कलर है, जैसे ही कोई प्रॉपर डिफेंडर है ही नहीं। I want Rohit Singh here. Rohit Singh का अप टू the mark अभी तक प्रदर्शन था।
Red.
दोनों कॉर्नर्स आज जी आप मुकाबले छह खेले हैं, तीन मुकाबले तीन जीत के साथ खेल रहे हैं। और कि कैसे लेकर जा सकते हैं आप इस मैच को, सिर्फ खेलते चले जाएं, ज्यादा अटैक नहीं करें, उन्हें अंदर आने का मौका दें। बट यहां पर के हरीश कह रहे हैं कि रुकिए रुकिए, I am here then why are you fear.
Two points, Nilgiri Knights, number eight and five out.
Rocket Harish is just brilliant. Navi Navneet tremendous. Ankit Dahiya और अरुण कुमार दोनों ही स्टार रेडर्स को शिकार बनाया। अरुण कुमार पर किक की, उसके बाद वेस्ट होल्ड करके डैश करने की कोशिश की थी, डैश प्रॉपर नहीं करने गए अंकित दहिया, तो उनसे चूक हुई है। नवनीत,
जी हाँ, बिल्कुल चूक हुई है और फिर से एक बार चोला वीरन्स उस स्थिति में खड़ी है जहां पर पकड़े। जी हाँ, और वक्त बस चार मिनट बारह सेकंड का बचा है। तमिल वननम आए हैं और यहाँ पर पकड़े जाएंगे नीलगिरी लगा और Nilgiri Knights के लिए यहाँ पर देखना है कि क्या एक और पॉइंट वो ला पाते हैं। और डिफेंस इस बार सोच समझ कर खेल रहा है, अंदर तक बुला रहा है, घेर चुका है, लेकिन जो चक्रव्यूह रचना चाहते थे उसमें असफल और Nilgiri Knights को दो और Point मिलेगा।
Two point, Nilgiri Knights, number twenty-nine and eleven out.
थोड़ी सी हड़बड़ी कर दी, थोड़ा सा और वक्त बिताना चाहिए था और उस चक्रव्यूह में वो फंस जाते। देखिए धक्का दे करके
start is a half work done, यानी कि वो सबसे ज्यादा जरूरी है, वो आक्रामक करनी पड़ेगी चोला वीरांस को।
तिरुपुगल अनबू और यहाँ यहाँ बहुत ही
तो टर्निंग आउटवर्ड्स और टर्निंग इनवर्ड्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और वो आपको डिसाइड करना बहुत जरूरी है। नवनीत
कि पिछले बार भी वो पतली सी गली का वो जो इस्तेमाल,
था अट्ठारह तैंतीस, एक मिनट से कम का समय शेष बचा है। अजय नंदा अभी भी गौतम के लिए इस मैच का पहला पॉइंट नहीं आया है। नवनीत गौतम, एक बात इन्हें थोड़ा समझना होगा, अक्सर ये सोलो टैकल्स के लिए जाते हैं, अकेले टैकल्स के लिए जाते हैं, चेन टैकल्स में जाइए गौतम, अप, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाइए।
Two points Nilgiri Knights, number eleven and five out.
इनकी सबसे मेन थिंग है डैशेस और इनके एंकल होल्ड्स, वो दोनों ही नहीं आ रहे हैं।
पूरे सात खिलाड़ी यहाँ पर डिफेंस में मौजूद हैं। आखिरी लम्हे मैच के चालीस सेकंड बचे हैं और
शॉकिंग, अमेज हो गए थे कि क्या क्या आप किसकी मांग कर रहे हैं, बट रेफरी ने उनका साथ दिया। रिव्यू दोनों के पास ही नहीं बचा है। Performer he star in making कहना पड़ेगा। मुझे तो सुधाकर की याद ये खिलाड़ी दिला रहा है। हालांकि स्किल्स दोनों की थोड़ी बहुत बहुत अलग है, बट इस बार नंबर अठासी थे वहां पर।
रेड डालेंगे Nilgiri Knights के लिए तिरुपुगल अनबू और चार का डिफेंस है और फिर से एक बार उन्हें पकड़ने का ये स्कोर के साथ समाप्त हो रहा है ये मैच।
Match over.
पर खुशी, Nilgiri Knights के चेहरे पर खुशी होगी उनके सभी फैंस के। चोला वीरांस
हरीश ये आठ रेड में से दस पॉइंट्स निकाल करके आए हैं और स्ट्राइक रेट देखिए एक।
के पास रनिंग एंड टचेस है, इनके पास किक्स है और भी बहुत अच्छा प्रदर्शन है, बट ऐसा भी कुमार सेंसिबल। ये कहां पहुंची है Nilgiri Knights? नवनीत, मैंने कहा था दूसरे पायदान पर जंप कर जाएंगी। सात मुकाबले।